नमस्ते दोस्तों, तो चलिए आज हम बनाते हैं गणपति बाप्पा के लिए बिस्किट के मोदक, जिसे बनाना सबसे आसान है। आपने मोदक की कई रेसिपी देखी होगी, मैंने भी ढेर सारी recipes मोदक की शेयर की है। आप चाहे तो उसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर या आई बटन में भी आप मैं इसको दे दूँगी। रेड वेलवेट मोदक हो गया कि कॉटन कैंडी मोदक से लेकर सब तरह के मोदक हमारे चैनल पे है। आज हम उसमें से सबसे आसान मोदक की रेसिपी देंगे, जो है बिस्किट के मोदक। यहाँ पे आप कौन सा भी बिस्किट ले सकते हैं। मैंने इससे पहले ओरियो के मोदक की रेसिपी भी आपके साथ शेयर की है, जो चॉकलेट फ्लेवर में बनता है। आज हम बिस्किट के मोदक बनाएंगे, वो भी बिल्कुल प्लेन। इसमें कुछ ज़्यादा इंग्रेडिएंट नहीं जाएंगे, बिल्कुल दो मिनट में बनने वाली रेसिपी है। यहाँ पे बिस्किट ले लीजिएगा, मैंने यहाँ पे जो मॉम्स मैजिक वाला बिस्किट आता है ना, उसे ले लिया। आप कोई सा भी ले सकते हैं, जैसे मैंने पहले कहा। उसको छोटे मिक्सी के जार में डालकर उसका पाउडर बनाएंगे। देख सकते हैं, जितना हो सके उतना अच्छे से महीन इसका पाउडर बना लीजिएगा। इसमें हमने पहले कुछ नहीं डाला, सिर्फ बिस्किट को ही पीस लिया है। तो चलिए अब हम इसको दूध के साथ बनाते हैं इसका डो। ठंडा वाला दूध चाहिए, जो पका कर रूम टेम्परेचर पर लाया था मैंने, उबला हुआ दूध है, जिसे थोड़ा-थोड़ा डालकर हम इसका डो लगाएंगे। दूध को बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा डाल दीजिएगा, क्योंकि इसमें बिल्कुल कम दूध लगता है, ज़्यादा दूध नहीं लगता। मैंने आधा कप ही दूध लिया था, लेकिन इतना भी नहीं लगेगा, इसमें से ही थोड़ा सा बच जाएगा। तो अच्छे से इसको मिलाते जाइए और इसका डो बनाते जाइए। तो देख सकते हैं थोड़ा सा दूध लगा और यहाँ पे मेरा दूध थोड़ा सा बच भी गया है। बिल्कुल कम दूध का यूज़ होता है, इसलिए मैं आपको बार-बार बता रही हूँ कि थोड़ा कम कम करके ही दूध इसमें डालिएगा, नहीं तो ये जल्दी से पतला हो जाएगा, तो इसके अच्छे से मोदक नहीं बनेंगे। चलिए अब हम अंदर की स्टफिंग को देखते हैं। स्टफिंग जब बनाएंगे ना तो मोदक खाने में और भी लजीज लगेंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट लिया, थोड़ा सा मिल्क पाउडर लिया। मान के चलिए आप दो चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट, दो चम्मच ही मिल्क पाउडर, और उसमें थोड़ा सा घी डाल दिया है, बिल्कुल थोड़ा सा, और एक चुटकी के करीब इलायची का पाउडर। परफेक्ट फ्लेवर आएगा इस स्टफिंग का। आप चाहे तो इसमें कोई एसेंस भी डाल सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। देख लीजिएगा, परफेक्ट। और बिल्कुल थोड़ा सा दूध डालकर हमने इसका स्टफिंग बना लिया है। यहाँ पे चेरी ले ली है जो गार्निशिंग के काम आएगी। तो मोल्ड लेते हैं, मोदक मोल्ड आपको कौन सी भी दुकान में मिल जाएगा, बड़ी आसानी से मिलते हैं, नहीं तो आपको ये ऑनलाइन भी मिलते हैं। एक बार इस तरह से मोदक मोल्ड ले लीजिएगा, चार पाँच साल से ये चल रहा है मेरा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है।
अच्छी क्वालिटी का ले लीजिएगा, छोटे बड़े मीडियम साइज़ में भी आता है, जैसा आपको modak बनाना हो उस हिसाब से modak मोल्ड ले लीजिएगा। हमने क्या किया, नीचे में थोड़ी सी चेरी डाल दी है ताकि ऊपर से वो अच्छे से दिखे और इसमें हम ये बिस्किट का जो हमने डो बना के रखा था उसे पहले फिल करेंगे। देख सकते हैं अच्छे से इसको भरना है, दबा दबा कर भर लीजिएगा। इससे क्या होता है, इस modak मोल्ड में जो डिज़ाइन है ना वो हमारे modak पर अच्छे से उभर कर आती है। मोल्ड को पहले हमने थोड़ा सा घी से ग्रीस कर लिया था, पहली बार इसको घी से ग्रीस कर लीजिएगा ताकि modak बड़ी आसानी से निकल जाए। देख सकते हैं हम इसको अच्छे से प्रेस कर रहे हैं, अंदर एक थोड़ा सा होल लग बना दिया जैसे कि एक गड्ढे जैसा, उसमें हम स्टफिंग भरेंगे। तो अच्छे से स्टफिंग भरिएगा, स्टफिंग वाले modak में स्टफिंग अच्छे से हो तो खाने में और भी ज़्यादा अच्छी लगती है। यहाँ पे आप देख लीजिएगा, अगर आपको स्टफिंग नहीं बनानी है, प्लेन modak बनाना है, तो आप क्या करिएगा, स्टफिंग का पूरा प्रोसेस ही स्किप कर दीजिएगा। बिस्किट को मिक्सी के जार में पीसना है, दूध के साथ भिगोना है और उसको मोल्ड में डालकर modak बना लेना है। और भी आसान है ना, जैसी आपकी मर्जी वैसा बनाइएगा। लेकिन स्टफिंग बनाना भी कोई ज़्यादा झंझट की बात नहीं है, बड़ी आसानी से हमने इसकी स्टफिंग बनाई थी। आप ऐसे भी इसको बना सकते हैं। देखने में देख लीजिएगा कितना शानदार हमारा बिस्किट का modak बनकर तैयार है। तो चलिए इसी तरह से सारे modak मैंने यहाँ पे बनाकर तैयार कर लिए हैं। देखते कितने बढ़िया लग रहे हैं। बनाने में आसान, खाने में टेस्टी। इस तरह से आप modak ज़रूर बनाइएगा और आपके अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। modak की रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक नमस्कार।